नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल THE AUTRING पर। इत्र कारोबारी और समाजवादी पार्टी के एमएलसी पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी चल रही है। आयकर विभाग कन्नौज, कानपुर, दिल्ली और मुंबई में 50 अलग-अलग जगहों पर रेड कर रहा है। मुंबई के विले पार्ले, अंधेरी, गोरेगांव और मलाड में पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी के ठिकानों पर इनकम टैक्स की छापेमारी जारी है। इसके अलावा कन्नौज में मोहम्मद याकूब परफ्यूम्स पर भी इनकम टैक्स सुबह सात बजे से रेड कर रहा है। बता दें कि आयकर विभाग की रेड कन्नौज में सपा के एमएलसी पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी के आवास और दफ्तर पर जारी है। पीयूष जैन के ठिकानों पर जीएसटी की रेड के दौरान पम्मी जैन का नाम सामने आया था। पम्मी जैन इत्र का बिजनेस, पेट्रोल पंप और कोल्ड स्टोरेज का बिजनेस करते हैं। पीयूष जैन के यहाँ जीएसटी की रेड के दौरान पम्मी जैन ने बयान दिया था कि पीयूष जैन से उनका कोई रिश्ता नहीं है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव शुक्रवार को सपा एमएलसी पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले थे और इससे पहले ही पम्मी जैन के यहाँ छापा पड़ गया। अखिलेश यादव थोड़ी देर में लखनऊ में कन्नौज के लिए रवाना होंगे। कन्नौज में सपा कार्यालय पर अखिलेश यादव प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आयकर विभाग की कार्रवाई पर समाजवादी पार्टी की तरफ से रिएक्शन देते हुए ट्वीट किया गया था कि राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के कन्नौज में प्रेस वार्ता की घोषणा करते ही बीजेपी सरकार ने सपा एमएलसी पम्मी जैन के यहाँ छापेमारी की कार्रवाई करनी शुरू कर दी। बीजेपी का डर और बौखलाहट साफ है। जनता बीजेपी को सबक सिखाने के लिए तैयार है। गौरतलब है कि इत्र कारोबारी पीयूष जैन ने घर से छापेमारी में लगभग 200 करोड़ रुपए का कैश मिला था। हो सकता है आपने भी यही सुना हो कि पम्मी जैन ने समाजवादी इत्र बनाया था, लेकिन ये सच नहीं है। समाजवादी इत्र बनाने वाले पी जैन पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी हैं। आज इन्हीं पी जैन के ठिकानों पर छापेमारी चल रही है। इत्तेफाक है कि पुष्पराज जैन और पीयूष जैन का घर कन्नौज में एक ही रोड पर है। दोनों के घरों के बीच महज 500 मीटर की ही दूरी है। इससे पहले पुष्पराज जैन उर्फ पम्मी ने मीडिया से कहा था कि समाजवादी इत्र मैंने ही लॉन्च किया था। ये कोई पहली बार नहीं हुआ है। समाजवादी पार्टी का परफ्यूम लॉन्च होता रहता है।
लेकिन गलत तरह से मेरा नाम जोड़ा गया है। पीयूष जैन से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं समाजवादी पार्टी का एमएलसी हूँ। समाजवादी पार्टी के लिए परफ्यूम बनाते रहते हैं पीयूष जैन और मुझमें केवल एक ही समानता है कि हम दोनों जैन हैं, बाकी मेरा उनसे कोई संबंध और कोई रिश्ता नहीं है। पम्मी जैन ने कहा था कि पीयूष जैन तो कानपुर में रहते हैं, कभी वो कन्नौज आते हैं और मंदिर में सामने पड़ गए तो उनसे हाय हेलो हो जाती है, इसके अलावा उनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है। और आगे आने वाली लाइव अपडेट्स को जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल THE AUTRING.